ये वीडियो मैं इसलिए बना रहा हूँ कि पिछला दो वीडियो मैंने अपलोड किया था तो उसमें बहुत सारे कमेंट्स आ रहे थे कि ALP बनने के लिए मतलब क्या क्या क्राइटेरिया होना चाहिए, कैसे पढ़ा जाए और मतलब कैसे तैयारी की जाए कि ALP बना जा सके, ठीक है। तो सबसे पहली पॉइंट मैं ये बता दूँ कि ये वीडियो जो भी मैं बना रहा हूँ ये मेरा मेरा खुद का पूरा जर्नी है। मैं कैसे कैसे मतलब सी बी टी वन दिया, कैसे क्या पढ़ा और कैसे कैसे C B T two clear हुआ और उसके बाद से जो भी प्रोसेस था मैं सबको यहाँ पे बता दूँगा। और ये जितने भी Marks यहाँ पे आप देखेंगे वो मेरे ही Marks हैं और मैं उस समय का जो स्क्रीनशॉट मुझे मिल गया है तो वो मैं यहाँ पे आपको दिखा दे रहा हूँ कितने कितने Marks मैंने जो है हर स्टेज में पाया हुआ है, ठीक। तो सबसे पहले ये देखिए मेरा ये खुद का जर्नी है, क्योंकि ये हो सकता है किसी को हेल्प करे किसी को ना हेल्प करे। तो सबसे पहले मैं बता दूं कि मैंने बीटेक किया हुआ है इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग से। तो इसमें जो है जो वैकेंसी आई थी उसमें इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल ट्रेड को ही जो है इसमें अलाउ किया गया था बीटेक फील्ड में जब बात की जाए। तो मैंने जो है फॉर्म जो है लास्ट के दो दिन में फिल किया था। मुझे पता नहीं था कि मतलब ALP जॉब होती क्या है और ALP में कार्य क्या है, का, क्या काम किया जाता है। तो मेरे ही छोटे भाई ने बताया कि मतलब जो ट्रेन ड्राइव करते हैं वो वही पोस्ट जो है वही पोस्ट जो है ALP की पोस्ट है। तो मुझे पता चला कि हाँ ठीक है ALP की पोस्ट है। तो मैंने लास्ट दो दिन में अप्लाई किया और अप्लाई मैंने इसलिए कर दिया कि मेरे अकाउंट में सात सौ रुपये थे। तो मैंने मेरे पास मतलब फॉर्म फीस करने का फिल करने का उसमें फॉर्म फीस जो है वो पाँच सौ रुपये था। तो मुझे लगा कि हाँ पैसे हैं और इसको भरा जा सकता है। तो मैंने जो है उसको लास्ट के दो दिन में उसको जो है भर दिया फॉर्म। अब उसके बाद से मैं जो है कि सीजीएल की प्रिपरेशन मैं दिल्ली में करता था। तो सीजीएल मैंने जो है कि प्री क्वालिफाई किया था, मेंस भी दिया था। तो मेंस जब उस समय जो 2017 के समय में जो मेंस हुआ था उसमें काफ़ी ज़्यादा बवाल चल रहा था, उसमें पेपर आउट हुआ था, काफ़ी धरने उरने हो रहे थे। तो इसी बीच में ये फॉर्म आया और इसका एग्ज़ाम भी जो है होने वाला था। तो एग्ज़ाम डेट मेरा जो है लखनऊ था। सी बी टी वन का जो एग्ज़ाम डेट था वो मेरा लखनऊ था। और सी बी टी वन में देखिए सबसे पहले क्या था वो उस उसमें पचहत्तर क्वेश्चन आने थे और समय था साठ मिनट का। देखिए जब मैं सी जी एल की प्रिपरेशन करता था तो सी जी एल में साठ ही मिनट में हमको जो है सौ क्वेश्चन करने होते थे और Railway के सी बी टी वन में साठ मिनट में पचहत्तर क्वेश्चन करने थे। तो जाहिर सी बात है मुझे समय ये साठ मिनट ज़्यादा लग रहे थे और ज़्यादा होते भी क्यों ना, क्योंकि जब मैं साठ मिनट में सौ क्वेश्चन की जब प्रैक्टिस कर रहा था तो साठ मिनट में पचहत्तर तो कोई बड़ी बात नहीं है। तो इसलिए जो है जो सी जी एल की प्रिपरेशन कर रहे थे उनके लिए बहुत आसान था सी बी टी वन को जो कि टैकल करना और इसमें अच्छे स्कोर करने के लिए। और मेरा मैथ्स का पोर्शन एप्टीट्यूड वो ठीक ठाक चल रहा था और जी के जी एस भी मैं उस समय काफ़ी टच में था, तो वो काफ़ी मेरा ज़्यादा तैयार था। तो सी बी टी वन के लिए मैंने कुछ खास अलग से पढ़ाई नहीं किया था कि Railway के लिए मतलब अलग से प्रिपरेशन करूं। तो मैंने सी बी टी वन जो है एग्ज़ाम लखनऊ में जा कर के दिया और उस समय मैं करीब अटेम्प्ट आसपास मैंने 56 से 57 के आसपास मैंने अटेम्प्ट किया हुआ था क्वेश्चन। टोटल 75 क्वेश्चन आए थे तो छप्पन या सत्तावन क्वेश्चन मैंने अटेम्प्ट किया हुआ था। जो मुझे नहीं आ रहे थे मैं वो छोड़ दे रहा था।
और मेरे कुछ क्वेश्चन उसमें गलत हुए थे। यहाँ पे मैं पहले सी बी टी वन का जो है Marks यहाँ पे दिखा दे रहा हूँ। मैं टोटल रॉ Marks जो है पचहत्तर में फोर्टी नाइन नंबर मैं पाया था, ठीक है। तो फोर्टी नाइन नंबर पाया था, तो छप्पन या संतावन अटैम्प्ट किया था, तो छः सात गलत हुए होंगे, तो जो है कि एक दो नंबर कट गया नेगेटिव मार्क का, तो फोर्टी नाइन नंबर रॉ Marks था। और नॉर्मलाइज मार्क जो हो करके वो सेवेंटी टू नंबर हो गया था, ठीक। तो सी बी टी वन को सिर्फ क्वालिफाई करना था, क्वालिफाई करने के बाद सी बी टी टू में आप जाते। तो सी बी टी वन का जब लिस्ट आया तो मेरा नाम उसमें था, और क्वालिफिकेशन जो गोरखपुर जोन का, मैंने गोरखपुर जोन भरा था, तो गोरखपुर में करीब बीस बाईस नंबर के आसपास भी जो है नॉर्मलाइज मार्क के आसपास वो सिलेक्शन हो गया था, बीस या पच्चीस नंबर के ऊपर के जो सी बी टी वन में पाए हुए थे। तो C B T one qualify करना बहुत ही डिफ़िकल्ट नहीं था। तो सी बी टी वन जब मैंने क्वालिफाई कर लिया तब मुझे लगा कि अब एक फेज और बचा हुआ है, एक ही स्टेज और बचा हुआ है, और उसी को जो है मन से पढ़ना है। तो मन से पढ़ना है तो मेरा मैथ पोर्शन तो पहले से अच्छा था ही। तो जब मैंने सोचा कि अब इसके लिए प्रिपरेशन की जाए, तो क्या किया मैंने, सबसे पहले स्ट्रेटजी मैंने बनाया कि मैं मैंने सोचा जो सी बी टी वन के जितने भी पेपर हुए थे ए एल पी के, ठीक है, मैं क्यों ना उसको पहले सॉल्व कर लूँ, क्योंकि वही सिलेबस सी बी टी टू का भी था। सिर्फ एक्स्ट्रा इसमें क्या था, एक टेक्निकल के लिए जो है, जो आ, सिर्फ क्वालिफाइंग पेपर था जो पचहत्तर क्वेश्चन का आया हुआ था वो अलग था। तो इलेक्ट्रीशियन का जो मैंने ऑप्शनल में ट्रेड भरा हुआ था, तो उसको मैं यहाँ पे पढ़ना शुरू किया, क्योंकि वो आई टी आई बेस्ड पे जो है पेपर वो आता था। तो अब इलेक्ट्रिकल ट्रेड था तो कुछ आसानी रही मेरे लिए, लेकिन पेपर जब मैंने देखा तो वो एकदम इलेक्ट्रीशियन बेस पे बना हुआ था, तो उसके बारे में थोड़ा बाद में बात करेंगे। सी बी टी टू के लिए मैंने सबसे पहले ए एल पी के जितने पेपर हुए थे, अभी जो मैं सी बी टी वन दे के आ रहा था उसके सारे पेपर मैंने कलेक्ट किए, और उसमें जितने भी क्वेश्चन आए हुए थे अच्छे अच्छे क्वेश्चन मैंने मैथ्स के उठाए, और बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन ALP के सी बी टी वन पेपर में मुझे हर सेट में तीन चार क्वेश्चन इतने अच्छे मिले कि मुझे मतलब उसको करने में थोड़ा सा समय लगता था। तो वो जो है कि क्वेश्चन मैंने सॉल्व किया, और सारे में जितने भी साइंस से रिलेटेड क्वेश्चन थे उसको मैंने देख लिया, क्योंकि वो रिपीट होने वाले थे, हंड्रेड एंड वन परसेंट जो है सी बी टी टू में रिपीट होने वाले थे। और बेसिक साइंस जो है उसमें ट्वेल्थ लेवल के आसपास का वो कर दिया था, मतलब कुछ अच्छे लेवल का जो है साइंस पूछ पूछ रहा था, और उसमें न्यूमेरिकल्स भी आ रहे थे साइंस से रिलेटेड सी बी टी टू में, तो वो पूरा पोर्शन मैंने कवर किया। फिर उसके बाद से मैंने सिलेबस देखा, सी बी टी टू का जो सिलेबस था साइंस का खास करके, क्योंकि उसका वेटेज बढ़ रहा था। क्यों? क्योंकि सी बी टी टू जो पेपर था वो सौ Marks का था, ठीक है, सौ क्वेश्चन उसमें आने वाले थे, और वो नब्बे मिनट था, ठीक। जाहिर सी बात है फिर से मुझे समय की कोई आ, कमी नहीं दिखी, क्योंकि सौ क्वेश्चन जो है नब्बे मिनट में करने के लिए बहुत ही सफिशिएंट टाइम है, ठीक है। तो समय की कोई बाध्यता नहीं था, और मैंने जो है पहले सारे ALP के पेपर सॉल्व किए। मैथ के लिए मैंने कोई भी अलग से ना कोई सेट लगाया ना कुछ किया मैंने। मेरा जो भी नोट्स था सीजीएल का मैंने वो पढ़ा, जो बेसिक फार्मूले थे पढ़े, और उसी पर मैंने प्रैक्टिस किया। हाँ, ऑनलाइन टेस्ट मैंने जो है ज़्यादा से ज़्यादा मैंने दस के आसपास जो है, इससे अधिक ऑनलाइन टेस्ट नहीं दिया था सी बी टी टू के लिए। आ, उसमें ये था कि बस देख रहा था टच में बना रहा है कि ऐसा ना हो कि मैं वहाँ पे जाऊँ और थोड़ा सा ऑनलाइन टेस्ट की प्रैक्टिस ना करने की वजह से थोड़ा सा क्वेश्चन छूट जाए, इसलिए मैं ऑनलाइन टेस्ट देता था। सबसे इंपॉर्टेंट पोर्शन था Technical पोर्शन। क्यों मैं बता रहा हूँ, देखिए कि होता क्या था कि सी बी टी टू जो सभी लोग टच में थे, जो भी सिलेबस था, लेकिन Technical पोर्शन जो है बहुत से Student जो है उसके टच में नहीं थे। हुआ यूँ कि सी बी टी टू में बहुत से Student के बहुत अच्छे अच्छे Marks थे, अस्सी प्लस थे, और उन लोग जो है Technical जो है पेपर था वो क्वालिफाई ही नहीं कर पाए। ठीक, तो ये पोर्शन मेरा थोड़ा सा वीक था। मैंने सोचा कि Technical जो पोर्शन है उसको अच्छे से कर लेते हैं, और इसलिए मैंने जो है कुछ आईटीआई का जो इलेक्ट्रीशियन जो ट्रेड था उसकी बुक मंगा लिया था मैंने, उसे उससे भी मैंने जो है कुछ पढ़ा था कुछ चैप्टर, तो उसमें से क्वेश्चन फंसा था, ऐसा बात नहीं है, वो बहुत थोड़ा हेल्प किया था मेरा, क्योंकि मैं मेरा ज़्यादा Marks नहीं था। अभी मैं दिखाता हूँ सी बी टी टू का Marks, ठीक है। सी बी टी टू के लिए मैंने बस इतना ही किया था कि ALP का जो पेपर था उसको मैंने सॉल्व किया था, अपने जो बेसिक नोट्स बनाए हुए थे सीजीएल के टाइम पे मैथ के लिए वो सॉल्व किया था। रीजनिंग के लिए मैंने कोई भी अलग से कुछ भी ना बुक खरीदा था, ना ही मैंने कुछ सॉल्व किया था। जो भी ALP में रीजनिंग आया था वैसा ही रीजनिंग सेम जो है सी बी टी टू में रिपीट हुआ था उसी तरह के बेस्ड पे, तो उसी की रीजनिंग मैंने सॉल्व करके जो है अपना जो है पकड़ बना लिया था। जी के जी एस के लिए मैं साइंस के लिए जो है सिलेबस सारा लिख करके वो हर एक चैप्टर को मैंने पढ़ लिया था, क्योंकि वो ज़रूरी था। साइंस का जो पोर्शन था, ग्रेविटी, फोर्स और वर्क पावर एनर्जी और ये सब जो चैप्टर थे उसको मैंने पढ़ लिया था। फिर उसके बाद से जो है Technical का पोर्शन मैंने आईटीआई के कुछ बुक से और मेरा भी कुछ नोट्स था, ये बीटेक जब मैंने किया था तो उसमें जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टॉपिक थे उसको वहाँ से मैंने कवर कर लिया था, क्योंकि मैंने Technical को बहुत ज़्यादा टाइम दिया था, क्योंकि मुझे ये क्वालिफाई करना ही था। क्योंकि अगर मैं ये नहीं करता क्वालिफाई तो सी बी टी टू में कितना भी मैं Marks ला लेता वो सब मेरे लिए बेकार होता। तो मैं अब दिखा देता हूँ आपको सी बी टी टू में मैंने कितने Marks किए लाए थे और कितने क्वेश्चन मैंने अटैम्प्ट किया था। यह है मेरा सी बी टी टू का Marks. देखिए मैंने टोटल अटैम्प्ट कितना किया हुआ है, 83 क्वेश्चन मैंने अटैम्प्ट किया हुआ था। टोटल जो है 100 क्वेश्चन थे, 83 में मेरे टोटल 6 क्वेश्चन गलत थे, ठीक है। और टोटल जो है करेक्ट जो आंसर था वो 77 नंबर था। रॉ Marks जो मेरा था, क्योंकि 6 क्वेश्चन अगर गलत होते हैं तो 1 3 का अगर निगेटिव करेंगे तो 2 नंबर और कट जाएंगे, तो 77 नंबर आप पाने थे, लेकिन आपने पाया 75 नंबर, ठीक है। मतलब प्रो रेटेड आउट ऑफ 100 75 और नॉर्मलाइज होके जो Marks था मेरा 81.25 नॉर्मलाइज होके मेरा Marks आया था। इलेक्ट्रीशियन ट्रेड मैंने भरा हुआ था पार्ट बी के लिए, ठीक है। पार्ट बी का जो दूसरा पेपर होता था उसी दिन जो 75 क्वेश्चन का होता था, तो उसका भी अभी मैं Marks दिखा दे रहा हूँ। देखिए 83 मैंने टोटल अटेम्प्ट किया था। मैं सभी लोगों से यही कहता हूँ कि नंबर ऑफ क्वेश्चन जो गलत हो रहे हैं आपके, वो सबसे कम से कम करिए। मेरा जो भी मैं पेपर देता था, मेरे क्वेश्चन जो है 10 क्वेश्चन कभी नहीं गलत हुए, 10 क्वेश्चन के पास नहीं पहुँचता था मैं, 6 7 8 इससे ज़्यादा क्वेश्चन गलत नहीं होता था। अगर आप 6 7 या इस, इससे कम गलत क्वेश्चन कर रहे हैं या इतना भी कर रहे हैं, मतलब अंडर 10 भी कर रहे हैं, तो आपकी प्रिपरेशन अच्छी है। आप गेस वर्क नहीं कर रहे हैं, छोटी मोटी भूल से कारण जो है आपका क्वेश्चन गलत हो जा रहा है, इतना गलत तो हो जाता है, लेकिन आप क्वेश्चन आप गलत कर रहे हैं, 15 क्वेश्चन गलत कर रहे हैं, 16 क्वेश्चन, 20 क्वेश्चन आस, आसपास आप गलत कर रहे हैं, तो मतलब आप गेस वर्क ज़्यादा लगा रहे हैं। इसलिए मैं गेस नहीं लगाता था। आप यहाँ पे number total of number of wrong question आप देख के अंदाज़ा लगा लीजिए। फिर उसके बाद से ये जो था, इसमें भी 6 क्वेश्चन जो गलत थे, इसमें दो थोड़ा सा क्वेश्चन ही गलत आया हुआ था। तो ये पहले जब आंसर किया आया था, रिजल्ट आया था, तो वो उसका रिजल्ट बता रहा हूँ। एक बार रिजल्ट फिर से रिवाइज होकर रिजल्ट आया था सी बी टी टू का, जो लोग दिए हैं वो लोग जानते हैं, ठीक है। तो ये सी बी टी वन का जो पहला पेपर था, C B T sorry C B T two का जो है ये पहला पेपर था। अब मैं जो क्वालिफाइंग पेपर था उसका मैं रिजल्ट दिखा दे रहा हूँ। इसका पार्ट टू का जो इलेक्ट्रिशियन का पेपर था उसका मैंने देखिए जो टोटल मैंने 45 क्वेश्चन अटैम्प्ट किया हुआ था। अब देखिए हुआ क्या था कि टोटल मेरे जो वैलिड क्वेश्चन 75 थे, मतलब 75 क्वेश्चन करने थे आपको, ठीक। मेरे गलत क्वेश्चन थे वो तेरह क्वेश्चन गलत थे और करेक्ट जो थे 32 थे। मैंने पहले से ही प्लान करके गया था मैं यहाँ पे कि मैं जो है कि ज़्यादा क्वेश्चन नहीं करूँगा, मैं बिलो 50 रहूँगा। 75 क्वेश्चन थे, मुझे 50 क्वेश्चन से ज़्यादा नहीं जाना था। जब मैंने एक अटेम्प्ट में, जब मैंने एक बार में मैंने किया तो मुझे लगा कि 35 के आसपास 36 मैं अपने हिसाब से मैं करेक्ट कर रहा हूँ, ठीक है। लेकिन मैं इतने पे नहीं छोड़ सकता था क्योंकि 33% जो है मिनिमम आपको ला के ही क्वालिफाई करना था, क्योंकि अगर आप ये पार्ट बी का पेपर क्वालिफाई नहीं करते तो सी बी टी टू का जो पार्ट वन का जो पेपर था जिस पे मेरिट बनना था वो आपका कंसीडर ही नहीं किया जाता और वो आप डिस्क्वालीफाई हो जाते। तो इसीलिए मैंने सोचा था कि कैसे भी करके इसमें 33% मार्क तो आपको लाने ही लाने थे। तो मैंने क्या किया कि सोचा कि मैं पहले राउंड में जो करूँगा एकदम सही सही करूँगा, उसके बाद से देखूँगा अगर मुझे गेस मारने लायक होगा तो गेस वर्क करके जो है वो कुछ क्वेश्चन और बढ़ा लूँगा। तो 35 36 अटेम्प्ट करने के बाद मैंने सोचा कि अब थोड़ा सा और जो है कर लेना चाहिए, क्योंकि अगर हो सकता है 4-5 क्वेश्चन गलत हो जाए तो आ, मैं डिस्क्वालीफाई हो जाऊँगा। क्योंकि मैं हमेशा से जो है मैं नॉर्मलाइज्ड मार्क को जो है Marks की तरह नहीं कंसिडर करता था। मैं हमेशा सोचता था मेरा एक्चुअल जो Marks आया है उसी पे मुझे जो है फोकस करना है, ठीक। तो मैंने क्या किया, 10 क्वेश्चन और करीब करीब गेस कर दिया, टोटल 45 क्वेश्चन अटेम्प्ट कर दिया। अब देखिए 45 क्वेश्चन अटेम्प्ट किया मैंने, 13 क्वेश्चन गलत हो गए, 13 क्वेश्चन गलत हो गया, 32 क्वेश्चन सही था। 75 में मुझे सत्ताईस दशमलव छः छः Marks मिले, ठीक है। 33% के आसपास जो है Marks कंसीडर करने पे मेरे 27 के आसपास जो है या 26 के आसपास नंबर रॉ Marks आपको मिनिमम इतने लाने थे तभी आप क्वालिफाई होते, ठीक है। लेकिन बाद में इन लोगों ने नॉर्मलाइज्ड Marks को जो है कंसीडर किया जो 33% से ज़्यादा होने चाहिए थे।
तो बहुत से लोगों को इसमें फ़ायदा हुआ और अच्छा भी हुआ, क्योंकि बहुत से लड़के जो सी बी टी टू में पहले पार्ट में जो है बहुत अच्छा नंबर ला दिए, लेकिन उनका ये जो पार्ट बी जो सिर्फ क्वालिफाइंग था उसको क्वालिफाई ही नहीं कर पा रहे थे, ठीक है। तो नॉर्मलाइज Marks कंसिडर करने की वजह से बहुत लोगों का क्वालिफाई हो गया, लेकिन बहुत से लोग तब भी रह गए। मैंने बहुत से रिजल्ट देखे थे, उस समय कमेंट सेक्शन या फेसबुक पे पोस्ट डाल रहे थे लोग कि बयासी नंबर, चौरासी नंबर, पचासी, सतासी नंबर ला ला के लोग जो है पार्ट बी क्वालिफाई ही नहीं कर पाए, डिसक्वालीफाई हो गए। तो इसीलिए मैंने जो है पार्ट बी के लिए अलग से अच्छे से पढ़ा था, क्योंकि अगर ये नहीं क्वालिफाई होता तो सारी मेहनत बेकार हो जाती, ठीक। तो अब इसका भी रिवाइज्ड आंसर किया आया तो उसमें क्या था, मेरा दो क्वेश्चन और सही था तो उसको भी करेक्ट किया गया था, ठीक। अब देखिए जो रिवाइज्ड रिजल्ट आया उसमें देखिए total valid question C B T two का जो पहला पेपर था वो 99 कर दिया, क्योंकि एक क्वेश्चन हो सकता था वो उसको इग्नोर कर दिया गया, क्योंकि वो क्वेश्चन का डाटा गलत रहा होगा, चाहे जो भी चीज़ था हो सकता उसका एक से अधिक ऑप्शन सही रहे हों, ठीक। तो उसको जब इग्नोर किया गया तो वही क्वेश्चन गलत मेरा जो था उसमें शायद एक से अधिक आंसर सही थे, इसीलिए उसको इग्नोर ही कर दिया गया। तो मेरे अब क्वेश्चन जो गलत होने वाले थे वो पाँच हो गए, जो अभी मैंने दिखाया वो छः क्वेश्चन गलत थे, वो अब हो गए पाँच। अब अभी मेरा टोटल अटैम्प्ट 82 था, अब करेक्ट क्वेश्चन मेरे सतहत्तर अभी भी वही हैं, मेरे गलत क्वेश्चन की संख्या एक घट गई। अब मेरा जो नंबर आया था रॉ Marks जो हो गया सेवेंटी सिक्स, अब जो है उसको इन्होंने नॉर्मलाइज करके कुछ और कर दिया ऐसा कि अब जो नॉर्मलाइज मार्क जो 81 के आसपास था वो अस्सी दशमलव नौ पाँच के आसपास ये हो गया। ये फाइनल Marks मेरा था यहाँ पे, ठीक है। इसके बाद कोई भी रिवाइज रिजल्ट नहीं आया था। अब पार्ट टू का जो उसमें इलेक्ट्रीशियन का था उसका भी रिजल्ट देख लीजिए। देखिए जब इलेक्ट्रीशियन का जो पार्ट बी का पेपर था वो जब रिवाइज रिजल्ट में आया तो 45 क्वेश्चन मेरे अटेम्प्ट तो वही थे। अब देखिए करेक्ट क्वेश्चन जो वहाँ पे 32 थे, दो क्वेश्चन और सही हो गए। मुझे पता था कि दो क्वेश्चन मैंने क्लेम भी किया था, सौ सौ रुपये लग रहे थे, तो दो क्वेश्चन और सही हो गए, 34 क्वेश्चन सही हो गए। और वही जो 13 क्वेश्चन गलत थे वही अब 11 हो गए। अब मैं हंड्रेड परसेंट श्योर हो गया था कि मेरे अगर रॉ Marks भी अगर वो कंसीडर करते हैं तो मेरे नंबर जो है 30 के प्लस आ रहे हैं, जो पचहत्तर परसेंट के थर्टी थ्री परसेंट के से ज़्यादा है। मतलब पचहत्तर नंबर अगर माना जाए टोटल पूर्णांक तो उसका थर्टी थ्री परसेंट निकालेंगे तो उससे ज़्यादा था तीस नंबर, ठीक। तो अब मुझे लगा कि अगर वो नॉर्मलाइज भी लेते हैं तब भी मैं सेफ़ हूँ, अगर नॉर्मलाइज को नहीं कंसीडर करते हैं, सिर्फ रॉ Marks से क्वालिफिकेशन देखते हैं, मतलब क्वालिफाई कर रहा है कि नहीं कर रहा है, तो भी मैं क्वालिफाई था पार्ट बी, ठीक। अब मेरा रिजल्ट जो है पार्ट ए के हिसाब से बनना था, तो पार्ट ए के हिसाब से जब मेरा रिजल्ट बना तो मैं मतलब 82 के आसपास मेरा लिस्ट में नाम था। अब यही रैंक होगी 80 से 90 के बीच में मेरा रैंक था, अभी एग्जैक्ट मुझे याद नहीं है, शायद 82 के आसपास था, ठीक है। तो ये मेरा पूरा स्ट्रेटजी रहा, मैंने कैसे प्रिपरेशन किया था। और सबसे ज़्यादा मैंने फोकस वही किया था कि जो पेपर आए हुए थे एलपी के लिए ALP में, उसको मैंने ज़्यादा से ज़्यादा सॉल्व किया था और मैं उसी समय जो है वीडियो भी बना रहा था। फिर उसके बाद से तीसरा स्टेज आता है साइको का, ठीक है। साइको का पेपर देने के लिए जो है आ, मैंने सोचा उसकी प्रिपरेशन की जाए, तो जाहिर सी बात है इसके लिए भी मैंने ऑनलाइन यूट्यूब से भी बहुत सी वीडियोस देखे। आ, मेरे पास जो है टेस्ट सीरीज़ था, ठीक है, मैंने टेस्ट सीरीज़ ज्वाइन किया। और सबसे इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट यही है कि इसमें आपको टाइम को मैनेजमेंट करना साइको के पेपर में। तो उससे रिलेटेड मैंने जो भी सीखा था उसका वीडियो भी मैंने बनाया हुआ है, आप देखिएगा, बहुत आपको हेल्प होगा अगर आप साइको का पेपर देते हैं तो। तो मैंने जितना ज़्यादा जो है, पहले मैं पूरा क्वेश्चन ही अटैम्प्ट नहीं कर पाता था साइको में, तो अटैम्प्ट नहीं कर पाता, बहुत टेंशन होने लगी थी। तो फिर मैंने क्या किया कि टेस्ट सीरीज ज्वाइन किया और धीरे धीरे मैंने उसमें अटैम्प्ट बढ़ाते गया बढ़ाते गया और एक समय आ गया कि मैं समय से पहले जो है सारे पेपर उसमें साइको के सारे बैटरी टेस्ट मैं कर लेता था। ये बहुत ज़रूरी था, अगर मैं टेस्ट सीरीज नहीं देता साइको तो मेरा हंड्रेड परसेंट साइको क्वालिफाई नहीं हो पाता। साइको का पेपर के दिन क्या हुआ, उस दिन भी बहुत ऐसा हुआ कि एक बैटरी टेस्ट उन्होंने थोड़ा सा हेर फेर करके दे दिया और पहले दिन जो पहला पेपर होता है, ठीक है, तो उस शिफ्ट में जिसका भी पड़ा था उसमें उस टेस्ट से लेकर के जो है बहुत से लोग उससे डिसक्वालीफाई हो गए। सब लोग उस समय मतलब फेसबुक पे या फिर अपने अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे डाल रहे थे कि आ, मैं इस गलती की वजह से मैं डिसक्वालीफाई हो गया, मेरा वो पूरा बैटरी टेस्ट बेकार हो गया, ठीक है। तो वो दरअसल हुआ क्या था, एक क्यूब वाला, हिडन क्यूब वाला पेपर सेट था, बैटरी टेस्ट था, उसमें एक, सब लोग प्रैक्टिस कर गए थे कि A B C D arrange मतलब इसी ऑर्डर में आएगा, लेकिन वहाँ पे किसी का पहले डी पूछ ले रहा था, सी पूछ ले रहा था, बी, ऐसे ऑर्डर उसने बदल दिया और लोगों ने जल्दी जल्दी देख देख करके जो है आंसर मार दिया और आधा जब पेपर उसका कर दिया उन लोगों ने बैट, उस बैटरी टेस्ट का, तब उन्हें पता चला कि अरे इसमें इसने तो ऑर्डर चेंज कर दिया है। तो वहाँ भी बहुत से लड़के जो है डिस्क्वालीफाई हो गए जो अच्छा नंबर ला लाए थे सी बी टी टू में। तो आपको इस पेपर में मतलब इस ज्वाइनिंग में मतलब ए एल पी के अगर देखा जाए तो हर स्टेज में आपको अलर्ट रहना पड़ेगा। कहीं भी आप एक चूक करेंगे तो आप डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे, हंड्रेड परसेंट आप डिस्क्वालीफाई हो। किसी भी फेज़ को जो आपको हल्के में नहीं लेना है। तो मैंने ऐसे प्रिपरेशन किया था। तो सबको मैं यही कहूँगा कि अगर आप ALP बनना चाहते हैं, अगर ALP का जो भी एग्ज़ाम होगा फ्यूचर में जब भी वैकेंसी आएगी, तो आपको प्रीवियस ईयर पेपर सबसे ज़्यादा ध्यान देना पड़ेगा और जितना अधिक से अधिक आपको मेहनत कर सकें आप करिए। क्योंकि अगर मान लीजिए अगर गोरखपुर का कटाफ साठ या कहीं का भी सत्तर या जो भी कटाफ मिनिमम कटाफ अगर साठ नंबर लाने वाला लड़का पा गया है, अगर उनसठ वाला लड़का डिस्क्वाली मतलब नहीं पाया, मतलब वो क्वालिफाई नहीं कर पाया कट ऑफ को, तो उनसठ वाला भी टेंशन में रहा होगा और साठ वाला भी टेंशन में रहा होगा, क्योंकि ये दोनों नंबर जो है सेफ़ नहीं है। भले ही फाइनल लिस्ट आने पे उन साठ वाला लड़का क्वालिफाई कर गया और और वो जॉब कर रहा है, ठीक है, मैं एक आंकड़ा बता रहा हूँ, ठीक है। तो साठ वाला भी उसे डर बना रहता होगा हर समय कि क्या मेरा हो पाएगा कि नहीं हो पाएगा, हो पाएगा कि नहीं हो पाएगा, और उनसठ वाला भी डर में जी रहा होगा, ठीक है। तो आप इतना मेहनत कर दीजिए, अगर आप वही सत्तर प्लस या पचहत्तर प्लस नंबर लाए होते तो इस डर में तो आप नहीं रहेंगे ना कि मेरा होगा कि नहीं होगा, ठीक है। तो इतना नंबर आप कोशिश करिए मेहनत करके कि ला दीजिए कि आप डर में ना रहें, ठीक। तो बाकी कोई भी अगर आपको क्वेरी हो तो आप the student को फॉलो कर सकते हैं Instagram पे। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो इसको शेयर करिए और जो भी सवाल हो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। अगर Instagram पे आप वहाँ पे मैसेज करेंगे तो मैं सभी लोगों के मैसेज का रिप्लाई देता हूँ। मैं आप जो भी मैसेज करिए मैं आपको वहाँ पे ज़रूर रिप्लाई दूँगा। थैंक यू दोस्तों, ऑल द बेस्ट.